नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं दैनिक roorkee, मैं हूँ दीपक अरोड़ा और आज हमारे साथ हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हंसराज सचदेवा, जिनसे हम बात करेंगे कांग्रेस की जो 16 दिसंबर को उत्तराखंड में रैली होने जा रही है, जिसके अंदर कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी आ रहे हैं। और क्या कहना चाहते हैं हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हंसराज सचदेवा जी, आपका dainik roorkee बहुत बहुत स्वागत है। क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से कांग्रेस की जो सम्मान यात्रा आ रही है उसको लेकर रैली होने जा रही है, क्या कहेंगे उसको?
सोलह दिसंबर को उत्तराखंड विजय सम्मान रैली का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें हमारे पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी आ रहे हैं। इस तारीख में हम, क्योंकि पाकिस्तान को, पाकिस्तान के दो टुकड़े उन्नीस सौ इकहत्तर में किए गए थे, उसको पचास साल हो रहे हैं और हम शहीदों को सम्मान देने के लिए उनके याद में ये रैली की जा रही है। और मैं बताना चाहूँगा कि ये रैली बहुत ही यादगार रहेगी, क्योंकि एक तो सैनिकों का सम्मान किया जा रहा है और दूसरा पाकिस्तान के दो टुकड़े इस दिन किए गए थे।
विजय सम्मान यात्रा की इस रैली का आयोजन जो होने जा रहा है वह देहरादून के परेड ग्राउंड में होने जा रहा है, जिसको लेकर कांग्रेस हाईकमान ने सभी कांग्रेस कार्यकर्ताओं व पदाधिकारियों को साफ निर्देश दिए हैं कि वह ज़्यादा से ज़्यादा अपने कार्यकर्ताओं व समर्थकों की भीड़ जुटाने पर आह्वान करें। उसको लेकर आ, क्या तैयारी है आपको लेकर, भीड़ को लेकर वहाँ पे जिस कितने लोग यहाँ से भी roorkee विधानसभा से ले जाएंगे आप?
जहाँ तक इस रैली से संबंधित है, roorkee से तो हज़ारों की संख्या में वहाँ पे लोग जाने चाहिए। और मैं ये कहना चाहूँगा कि ये रैली पूरे दशक की सबसे बड़ी रैली होगी और इस क्योंकि इसके अंदर लोगों में बहुत जोश है और सैनिकों का सम्मान और उनका उनको हम सम्मान देने के लिए वहाँ पे एकत्रित हो रहे हैं और पाकिस्तान के दो टुकड़े किए गए थे, इस बात को भी सबको याद है। तो ये रैली मैं ये कहना चाहूँगा कि अथा और बहुत ही अच्छी रैली होगी और इस दशक की सबसे बड़ी रैली होने जा रही है।
अच्छा, कांग्रेस हाईकमान ने कहा है कि जो दावेदारी टिकट की दावेदारी कर रहे हैं उन सभी को ज़्यादा कहा है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा टिकट मतलब की दावेदारी कर रहे हैं तो अपने हर बूथ से लेकर आए, हर विधानसभा क्षेत्र से लोग पहुँचे लेकर।
नहीं, ऐसा तो मैंने कहीं पढ़ा नहीं है, ना मेरे पास कोई कहा गया है, लेकिन इतना ज़रूर है कि लोगों में इतना जोश है कि बसें भर भर के जाने वाली हैं वहाँ पर। और फिर मैं कहना चाहूँगा कि ये रैली पूरे दशक की सबसे बड़ी रैली होगी। ये ऐसी रैली नहीं होगी जिसमें अभी मोदी जी की रिसेंटली देहरादून के अंदर रैली हुई है और वो एक फ्लॉप रैली कही जा सकती है, क्योंकि उन्होंने भीड़ तो इकट्ठी करने की कोशिश की, भीड़ हुई नहीं हुई वो सेकेंडरी है, लेकिन जैसे ही मोदी जी का भाषण हुआ हज़ारों की संख्या में लोग अपने घरों को छोड़ छोड़ के उस मैदान को जा रहे हैं।
मोदी जी की रैली में आप कितना अनुमान रहा होगा, कितनी रैली में कितनी भीड़ थी?
मेरे ख्याल से मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि जो मैंने पढ़ा है और लिखा आ रहा था, पचास से साठ हज़ार आदमी मुश्किल से वहाँ पर था, जबकि पूरे उत्तराखंड तो छोड़िए, उन्हें तो सहारनपुर कहाँ कहाँ से रेलवे के बसेस को इकट्ठा किया गया था। उसका एक उदाहरण है कि एक दुखद घटना हुई थी कि सहारनपुर से एक बस जा रही थी देहरादून के अंदर, जो कि वहाँ के कार्यकर्ता को लेकर जा रही थी, जिसमें एक्सीडेंट भी हुआ। इससे पता चल रहा था कि उत्तराखंड ही नहीं, बाहर के लोगों को भी बुलाया जा रहा था।
अच्छा, आपकी जो कांग्रेस की जो सम्मान रही, विजय सम्मान रैली होने जा रही है, इसको लेकर कितना उत्साह है कांग्रेस कार्यकर्ताओं में?
इसमें लोगों में तो बहुत उत्साह है, बढ़ चढ़ कर लोग संख्या में बता रहे हैं कि मैं इतनी बसेस लेके जाऊंगा, कोई कहता है मैं इतनी बसेस लेके जाऊंगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि जिस तरह से वो बोल रहे हैं वो पूरा करके दिखाएंगे और वहाँ पे बहुत अच्छी रैली की जाएगी।
आपके द्वारा कितनी रैली?
मैं रुड़की से अपने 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 जो है पांच बसें लेके जा रहा हूँ और कुछ पर्सनल कार लोगों की जरूर जाएंगी मेरे साथ।
तो ये भी काफ़ी सैकड़ों की तादाद में यहाँ से लोग अपने साथ रैली में ले जाने के लिए बोला है और सभी से इन्होंने निवेदन भी करा है कि जो 16 दिसंबर को उत्तराखंड में विजय सम्मान रैली देहरादून परेड ग्राउंड में होने जा रही है, उसमें भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ पहुँचे। आप देख रहे हैं दैनिक roorkee, मैं हूँ दीपक अरोड़ा।